नमस्कार दोस्तों, SBI Securities morning podcast में आपका फिर से स्वागत है। आज के पॉडकास्ट में हम निफ्टी और बैंक निफ्टी में क्या उम्मीद करें इस पर चर्चा करेंगे और साथ ही ऐसे कौन से सेक्टर्स है, ऐसे कौन से स्टॉक्स है जिन पर आपको आज के दिन और आने वाले कुछ सत्रों के लिए ध्यान केंद्रित करना चाहिए, उस पर भी बात करेंगे। तो दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि कल जो है बाकी मार्केट्स बंद थे, तो प्राइस एक्शन पर्सपेक्टिव से किसी भी वैश्विक संकेत के अभाव में जो फ्रंटलाइन इंडाइसेस है, इन्होंने नए साल के पहले सेशन में एक नरमी के सम, साथ ही इन्होंने अपना समापन किया। बात करें यूएस की 10 वर्षीय बॉन्ड यील्ड की या फिर हम उसी के साथ साथ डॉलर इंडेक्स को भी देखें तो यूएस की जो बॉन्ड यील्ड है वो 3.9% से नीचे ट्रेड कर रही है। वहीं जो डॉलर इंडेक्स है वो भी 101.50 के स्तर से नीचे की ओर स्थिर हो गया है। ब्रेंट क्रूड भी अब 78 डॉलर के आसपास कारोबार कर रहा है। तो ये तीनों चीजें मार्केट के फेवर में है। एस एंड पी 500 को अगर हम देखें तो आमतौर पर उसका ट्रेंड अब ऊपर की ओर ही रहा है अभी तक, और आगे बढ़ते हुए इसकी सकारात्मक जो गति है वह जारी रहने की उम्मीद है और संभवतः यह 4880, 4910 की सीमा को पार करते हुए एक नया रिकॉर्ड स्थापित कर सकता है, यानी एक नई फ्रेश ऑल टाइम हाई हम एस एंड पी 500 में बनते हुए आने वाले कुछ सेशंस में देख सकते हैं। जो सपोर्ट यहाँ पे महत्वपूर्ण रहेगा एस एंड पी 500 के लिए वो 4700 का लेवल रहेगा। अब हम अगर इंडियन मार्केट्स को इसमें जोड़ें, इंडियन मार्केट्स की बात करें तो इक्कीस छह सौ दस, इक्कीस छह सौ तीस ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, इक्कीस छह सौ दस, इक्कीस छह सौ तीस का जोन। और जब तक ये जोन होल्ड रहेगा, हमारा मानना है कि इक्कीस आठ सौ तीस से इक्कीस आठ सौ साठ तक की जो बढ़त है वो हमें बाजारों में दिख सकती है। वहीं नीचे की ओर देखें तो इक्कीस छह सौ दस से नीचे इंडेक्स जो है वो इक्कीस पाँच सौ पचास से इक्कीस पाँच सौ इस जो जोन है इसका, इसको टेस्ट कर सकता है। ओआई डेटा पर नजर दौड़ाएं तो इक्कीस सात सौ पचास और इक्कीस आठ सौ के स्ट्राइक में महत्वपूर्ण कॉल राइटिंग बिल्डअप कल देखा गया था। वहीं पुट के फ्रंट पर इक्कीस सात सौ, इक्कीस छह सौ इनमें काफी ज्यादा ओपन इंटरेस्ट जुड़ते हुए देखा गया है। रेंज अगर हम निकालें मोटा मोटी तो इक्कीस पाँच सौ सत्तर से इक्कीस आठ सौ पचास की रेंज हमें मार्केट में नजर आ रही है। बैंक निफ्टी पर आते हैं तो आगे बढ़ते हुए 47,880, 47,930 यह जो जोन है एक सपोर्ट के रूप में कार्य करेगा और जब तक यह जोन होल्ड रहता है तब तक इंडेक्स के 48,530 से 48,550 इस जोन तक ऊपर जाने की पूरी पूरी संभावना है। 47,880 के टूटने की स्थिति में इंडेक्स जो है वो 47,500 पर रखे गए अपने पुराने सपोर्ट को रीटेस्ट कर सकता है। बैंक निफ्टी के ओपन इंटरेस्ट का एनालिसिस करें तो 48,300, 48,500 के कॉल में, वहीं 48,200, 48,100, 48,000 इनके पुट में महत्वपूर्ण ओपन इंटरेस्ट बिल्डअप जो है वो देखा गया है। रेंज अगर हम निकालें बैंकिंग इंडेक्स के लिए तो वो निकल कर आती है 47,880 से 48,550। तो ये शॉर्ट टर्म रेंज हमको बैंक निफ्टी में आने वाले समय में दिख सकती है।
अब बात करते हैं ऐसे सेक्टर्स, ऐसे स्टॉक्स जिस पर आपको आज के दिन और आने वाले कुछ सत्रों के लिए बहुत बारीकी से ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे हमको बहुत ही अच्छे मौके मिल सकते हैं। बात करें आईटी सेक्टर की तो लार्ज कैप जैसे कि टेकएम, एचसीएल टेक, टीसीएस, ये जो आर्ट जो आईटी के काउंटर्स हैं, इनके चार्ट्स फॉर्मेशन काफी ज्यादा बेहतर कल नजर आए और हमें लगता है कि ये आने वाले समय में भी बेहतर प्रदर्शन कर सकते हैं। एफएमसीजी की बात करें तो आईटीसी, नेस्ले इंडिया जैसे एफएमसीजी काउंटर्स ने कल बढ़िया मूव दिखाया और यहां पर भी कंटिन्यूएशन जो है वो जारी रहने की पूरी पूरी उम्मीद है। ओवरऑल मार्केट से बात करें तो Coal India, Tata Motors, Apollo Hospital, Power Grid, LIC Housing Finance, Gujarat Gas, Fortis, ZEEL, OFSS, REC Limited, Ashok Leyland, PNB, Petronet, NMDC, SAIL, Prestige, Bharat Forge, IGL, Ipca Lab, GNFC, इस तरह के काउंटर्स में बढ़िया तेजी हमको देखने को मिली। वहीं नाल्को, हुडको, बिरला कॉर्पोरेशन, राउटे, कल्याण ज्वेलर्स, अनुरस, चंबल, जो चंबल फर्टिलाइजर है, एक्साइड इंडस्ट्रीज, बीडीएल, इस तरह के काउंटर्स में भी बढ़िया चार्ट फॉर्मेशंस नजर आ रही है। तो इन काउंटर्स पर हमको आज के दिन और आने वाले कुछ सत्रों के लिए ध्यान रखना चाहिए। एफआई डेटा पर एक नजर दौड़ाएं तो एफआई ने 855.80 करोड़ रुपए की बिकवाली की और डीआईआई ने 410.46 करोड़ रुपए की खरीदारी की, यानी एफआईआई कल कैश में सेलर्स रहे, वही डीआईआई बायर्स रहे। इंडेक्स फ्यूचर्स के लिए जो एफआईआई का लॉन्ग शॉर्ट रेशियो है वो मामूली रूप से घटकर 68.84% जो है वो हो गया है, क्योंकि उन्होंने 2732 इंडेक्स फ्यूचर्स के लॉन्ग बेचे हैं। स्टॉक वायदा के मोर्चे पर एफआईआई ने सत्रह हजार चार सौ उनहत्तर जो कॉन्ट्रैक्ट है उनकी बिक्री की है, जबकि विकल्प के मोर्चे पर अगर हम देखें तो एफआईआई ने इक्कीस, दो लाख दस हजार तीन सौ पैंसठ जो ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट है, वहीं दो लाख अट्ठाईस हजार दो सौ उनचालीस पुट ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट जो है वो खरीदे हैं। तो यानी इन्होंने दो लाख दस हजार तीन सौ पैंसठ कॉल के कॉन्ट्रैक्ट और दो लाख अट्ठाईस हजार दो सौ उनचालीस पुट ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट जो है खरीदे हैं। तो मोटा मोटी यही एफआईआई का डेटा हमें कह रहा है। तो आज के लिए बस इतना ही। हमारे पॉडकास्ट को नियमित रूप से सुनने के लिए और हमें इतना प्यार देने के लिए आपका धन्यवाद।
Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.